हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि State Bank of India में किन कौन कौन से Current Account खोले जाते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं, अब आजकल State Bank of India ने बड़ा सिंप्लीफाइड कर दिया है। सिर्फ चार तरह के Current Account ही आज की डेट में State Bank of India में खोले जा सकते हैं, जिनके अलग-अलग फीचर्स हैं और वो फीचर्स डिपेंड करते हैं कि आप उसमें मंथली एवरेज बैलेंस कितना रखते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं regular current account. जो regular current account है उसके क्या फीचर्स हैं वो हम देखते हैं। regular current account के अंदर आपको दस हज़ार रुपये एवरेज बैलेंस रखना होता है। एवरेज बैलेंस का मतलब यह है कि महीने के जो तीस दिन होते हैं उसके अंदर डे एंड पर जो भी आपका बैलेंस रहा वो सब ऐड कर लिया जाए और उसको डिवाइड कर दिया जाए महीने जित के जितने भी दिन है, तीस से इकतीस दिन का जो भी महीना होता है वो है। मान के चलिए कि एक तारीख को आपने तीस लाख तीन लाख रुपए रखे अपने अकाउंट में और बाकी के उनतीस दिन आपने जीरो कर दिया बैलेंस, तो आपका जो एवरेज बैलेंस है पर मंथ का वो एक दस हज़ार रुपये मेंटेन रहा, तो आप पर कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। अगर यदि आपका दस हज़ार एवरेज बैलेंस नहीं रहा मंथ में तो आप पर पेनल्टी लगेगी पाँच सौ रुपये प्लस जीएसटी। जीएसटी आज की डेट में मई दो हज़ार बीस में अठारह परसेंट है। आइए अब इसके फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। N E F T R T G S की सुविधा इसमें फ्री रहेगी। एस एम एस भी आपके लिए फ्री रहेगा। फ्री कैश डिपॉजिट, आप पाँच लाख रुपए तक का पर मंथ इसमें कैश डिपॉजिट करवा सकते हैं, उस पर कोई चार्ज नहीं है। लेकिन अगर आप पाँच लाख से ज़्यादा का कैश डिपॉजिट करवाएंगे एक मंथ में तो आपको को कैश हैंडलिंग चार्जेस देने पड़ेंगे। फ्री चेकबुक, आपको पर मंथ इसमें पचास चेकबुक चेक फ्री मिलते हैं। डीडी, अगर आप डीडी बनवाने जाएंगे ब्रांच में तो नॉर्मल चार्ज एज कार्ड रेट पर ही आपको कमीशन देना होगा। कैश पिकअप भी आपको, कैश पिकअप की सुविधा इसमें मिलती है, लेकिन वो आपको कार्ड रेट पर ही मिलेगी। नॉन होम ट्रांजैक्शन अगर आप कुछ करना चाह रहे हैं तो आप पर डे एक लाख रुपए या तो डिपॉजिट कर सकते हैं या विड्रॉ कर सकते हैं। नॉन होम ब्रांच मतलब कि एक ऐसी ब्रांच जहां पर आपका अकाउंट नहीं है, आपका ब्रांच सिर्फ आपकी एक, एक ही ब्रांच अकाउंट ब्रांच में रहेगा। बाकी स्टेट बैंक की और ब्रांच में अगर आपको कोई ट्रांजैक्शन करना है तो सारे जितने भी ट्रांजैक्शन होंगे उनका सब मिलाकर विड्रॉल पर एक लाख, डिपॉजिट पर एक लाख।
अब आइए हम देख लेते हैं दूसरा gold Current Account कि gold Current Account क्या होते हैं। Gold Current Account के अंदर आपको एक लाख रुपए का बैलेंस मेंटेन करना होता है, average balance, monthly average balance. अगर आप एक लाख रुपए का बैलेंस मेंटेन नहीं करते हैं तो आप पर पेनल्टी लगती है दो हज़ार रुपये प्लस जीएसटी। आइए अब इसमें क्या-क्या सुविधाएं मिलती हैं। N E F T R T G S इसमें फ्री है, एस एम एस के भी आपके कोई चार्ज नहीं है। आप इसके अंदर 25 लाख रुपए पर मंथ रुपए डिपॉजिट करवा सकते हैं। इसमें कोई handling charge, cash handling charge नहीं लगेगा 25 लाख तक। अगर आप 25 लाख के ऊपर कैश डिपॉजिट करवाएंगे तो आपको कैश हैंडलिंग चार्ज देना पड़ेगा। फ्री चेक, इसके अंदर 300 चेक आपको पर मंथ मिल सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर इससे ज़्यादा चाहिए तो नॉर्मल चार्जेस आपके लगेंगे। डिमांड ड्राफ्ट, आप पर मंथ इसके अंदर 50 डिमांड ड्राफ्ट इश्यू करवा सकते हैं free of cost. Cash pickup की सुविधा भी आपको मिलेगी, जिसके अंदर आप एक लाख रुपए पर डे तक का कैश डिपॉजिट और कैश पिकअप करवा सकते हैं अपने एंड पर। नॉन होम ब्रांच में आप दो लाख रुपए तक कैश डिपॉजिट करवा सकते हैं और एक लाख रुपए कैश विड्रॉल करवा सकते हैं पर डे। अब आते हैं Diamond Current Account के बारे में बात करते हैं। Diamond Current Account में आपको पाँच लाख रुपए मंथली एवरेज बैलेंस रखना होता है और अगर यदि आप ये मंथली एवरेज बैलेंस नहीं रखते तो आप पर पेनल्टी लगती है चार हज़ार रुपये प्लस जीएसटी। इसके अंदर फ्री क्या है, एसएमएस फ्री है और N E F T R T G S के चार्जेस फ्री है। आप इसके अंदर सौ या एक करोड़ रुपए तक का कैश डिपॉजिट करवा सकते हैं बिना कैश हैंडलिंग चार्ज के। आपको 700 चेक पर मंथ फ्री मिलते हैं इसमें। आप unlimited number of draft branch में जाके इशू करवा सकते हैं without any commission free. Cash pickup एक लाख रुपए पर डे आप कैश पिकअप की फैसिलिटी ले सकते हैं, एक लाख रुपए तक आप कैश पिकअप करवा सकते हैं। कैश डिपॉजिट अगर आप नॉन होम ब्रांच में करवाएंगे तो दो लाख तक करवा सकते हैं और एक लाख में एक लाख रुपए तक आप विड्रॉ कर सकते हैं। अब आते हैं Platinum Current Account के बारे में बात कर लेते हैं। Platinum Current Account में आपको दस लाख रुपए मंथली एवरेज बैलेंस रखना होता है। अगर आप नहीं रखते हैं तो आठ हज़ार रुपये प्लस जीएसटी आपके ऊपर नॉन कंप्लायंस की पेनल्टी कटती है।
इसके अंदर S M S, N E F T, R T G S free है। इसके अंदर आप कितना भी कैश डिपॉजिट करा सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है। आप इसके अंदर कितनी भी चेक बुक इशू करवा लीजिए, इसमें भी कोई लिमिट नहीं है। आप कितना भी, कितने भी डीडी इशू करवा सकते हैं, ब्रांच से सब फ्री है। Cash pickup one lakh, one lakh rupees per day तक का फ्री है इसमें। Cash deposit non home branch आप दो लाख करवा सकते हैं और कैश विड्रॉल एक लाख रुपए पर डे में करवा सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपको मेरी पीपीटी पसंद आई होगी। मैंने कोशिश करी है जो चारों वेरिएंट है Current Account के, उनकी बेसिक क्या क्या feature facility State Bank of India provide करता है उसके बारे में बताने के लिए। अगर आपको अपना Current Account खुलवाना है तो आप नज़दीकी किसी भी ब्रांच में जाके खुलवा सकते हो। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए। Thank you friends.